फर्स्ट अक्टूबर 1949 दुनिया के सबसे आबादी वाले देश china में तख्ता पलट होता है। सालों के सिविल वॉर के बाद कुओमिंतांग के लीडर चियांग काई शेक को हार का सामना करना पड़ता है और मेनलैंड china पर कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ china का वर्चस्व कायम हो जाता है। वेस्टर्न कंट्रीज दुविधा में थी। वो एक कम्युनिस्ट सरकार को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जगह नहीं देना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने मेनलैंड china की कम्युनिस्ट सरकार को मान्यता देने से इनकार कर दिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल का भी मानना था कि india को कम्युनिस्ट china को मान्यता देने में जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए, पर पीएम nehru की सोच अलग थी। उनका कहना था कि china हिंदुस्तान का पड़ोसी है और आज नहीं तो कल उसे हमें मान्यता देनी होगी और हम जितनी जल्दी मान्यता देंगे हमारे संबंध उतने बेहतर होंगे। फेयर पॉइंट।
बात तो सही है।
और तीन महीने के अंदर दिसंबर 1949 में india कम्युनिस्ट सरकार china को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर लेता है। ये पीएम nehru की प्रो china पॉलिसी की शुरुआत थी। उनकी सोच थी कि india और china अगर एलाई बन जाए तो वो दोनों मिलकर एशिया की सबसे बड़ी पावर बनकर उभर सकते हैं, which was a fair objective. पर तारीख बताती है कि हुआ ठीक उसका उल्टा ही। Tibet के साथ साथ china ने हिंदुस्तान की ज़मीन पर भी कब्जा जमा लिया। क्यों चूक हुई पंडित nehru जैसे बड़े लीडर से china को समझने में? क्यों चुप रहे Tibet के एनेक्सेशन पे दुनिया के बड़े देश? क्या हुआ जब Tibet के मेनलैंड में घुस आई चाइनीज आर्मी? कुछ लोगों से पूछेंगे तो वो कहेंगे nehru का एडविना से अफेयर था इसलिए। But the truth is more complicated than that. India, Tibet और china के रिलेशनशिप को समझने के लिए ज़रूरी है उस दौर के माइंडसेट को समझना, उस समाज को समझना, पीएम nehru और चाइनीज प्रीमियर mao जेडोंग के साइकी को समझना। mao जेडोंग मार्क्सिस्ट थे तो Nehru socialist. PM Nehru Cambridge में पढ़े थे, उन्हें वर्ल्ड लिटरेचर का एक्सपोजर था, उनके लिए फ्रीडम, डेमोक्रेसी, इक्वालिटी इन शब्द के कुछ मतलब थे। वहीं mao जेडोंग चाइनीज लिटरेचर में पले बड़े थे, उनके ऊपर मार्क्स और लेनिन के टेक्स्ट का इन्फ्लुएंस था। india इंडिपेंडेंट हुआ 1947 में और china 1950 में। india के स्ट्रगल का बेस था नॉन वायलेंस, वहीं चाइनीज कम्युनिस्ट सरकार सिविल वॉर जीतकर सत्ता में आई थी। india के टॉप कांग्रेसमैन पॉलिटिशियंस थे, लीडर्स थे, लॉयर्स थे, वहीं चाइनीज टॉप रैंक्स मार्शल्स और जनरल्स की थी। दोनों ही देश को आगे ले जाना चाहते थे, पर nehru का रास्ता था डेमोक्रेसी का और mao जेडोंग का डिक्टेटरशिप का। वन पार्टी वन लीडर की supremacy. He said and I quote, political power grows out of the barrel of the gun. Nehru की पॉलिसी थी नॉन अलाइनमेंट, वहीं mao जेडोंग का पहला डिसीजन था एनेक्सेशन ऑफ Tibet. 18 जनवरी 1950 को कम्युनिस्ट china अपना पहला डिसीजन डिक्लेयर करता है, Tibet को एक्सटर्नल पावर से लिबरेट करना। Now point to be noted, China India, Britain और us को एक्सटर्नल पावर्स की तरह रेफर कर रहा है। china का ऐसा मानना था कि india, us और ब्रिटेन के बिहाफ में Tibet में एक प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा है। us चाहता था कि Tibet पर कम्युनिस्ट इन्फ्लुएंस ना हो, इसीलिए वो बहुत सारे तिब्बतन फोर्सेस को कोलोराडो में ट्रेन कर रहा था और ईस्ट पाकिस्तान के रास्ते उन्हें Tibet में एयर ड्रॉप कर रहा था। india ने भी आर्म्स एंड एम्यूनिशन सप्लाई के जरिए Tibet की थोड़ी बहुत मदद की, but that was not enough. America चाहता था कि उसके एंटी China कैंपेन में india डीपली इन्वॉल्व हो, पर पीएम Nehru ने यह साफ कर दिया था कि वो Tibet से सिंपथी तो रखते हैं, पर China को नाखुश करने की कीमत पर नहीं, which again was a very pragmatic step. China का Tibet को अल्टीमेटम साफ था, या तो वो टेबल पर बैठकर नेगोशिएशन करे या फिर अटैक के लिए तैयार रहे। Tibet के पास चाइनीज धमकी को मानने के अलावा और कोई चारा नहीं था।
ऐसे तो नहीं होता है।
और इस नेगोशिएशन के लिए Tibet अपने रिप्रेजेंटेटिव शाकपा को China भेजने के लिए तैयार होता है। पर इस Tibet रिप्रेजेंटेटिव को यह साफ पता था कि China के लिए ये नेगोशिएशन सिर्फ एक टूल है Tibet पर ऑफिशियली कब्जा करने का, इसीलिए वो बीजिंग पहुंचे ही नहीं, दिल्ली पहुंच गए। कभी वो पीएम Nehru से मिलते, कभी सीक्रेटली US एम्बेसडर से मिलते और हेल्प के लिए लॉबी करते, but no was willing to stand up for Tibet. Tibet से निकलने के जब 10 महीने बाद तक भी रिप्रेजेंटेटिव शबाकपा बीजिंग नहीं पहुंचते तो चाइनीज फोर्सेस Tibet में घुसना शुरू कर देती है। इस डेवलपमेंट को देखकर सरदार वल्लभ भाई पटेल पीएम Nehru को एक खत लिखते हैं और कहते हैं, China का पीसफुल लिबरेशन ऑफ Tibet एक धोखा है। अगर China Tibet पर कब्जा जमा लेता है तो वो हमारे border से ज़्यादा दूर नहीं होगा। और उसके बाद China शिमला कन्वेंशन के तहत किए गए Tibet और india के संबंधों पर भी सवाल उठाएगा। पर पीएम Nehru ने कहा कि Tibet पर चाइनीज अधिकार होने के बावजूद Tibet एक ऑटोनोमस स्टेट रहेगा और india और Tibet के बीच रिलेशन पहले जैसे रहेंगे। Wishful thinking. बहरहाल कुछ तिब्बतन टेरिटरीज को हथिया लेने के बाद China फिर से Tibet को नेगोशिएशन के लिए इनवाइट करता है। Typical Chinese tactic of psychological warfare. Tibet के पास अब और कोई चारा नहीं था। तिब्बतन लीडर गाबो की लीडरशिप में एक डेलीगेशन फाइनली बीजिंग पहुंचता है। पर इंपॉर्टेंट पॉइंट टू नोट, इस डेलीगेशन के पास सिर्फ नेगोशिएशन करने की पावर थी, कमिटमेंट करने की नहीं। चाइनीज लीडरशिप के साथ नेगोशिएशन शुरू होती है और गाबो Tibet की डिमांड्स रखते हैं। Complete independence of Tibet. Tibet के डिफेंस की जिम्मेदारी तिब्बतन आर्मी की होगी, कोई भी चाइनीज ट्रूप्स Tibet में स्टेशन नहीं होगा। लासा में चाइनीज रिप्रेजेंटेटिव और उनके गार्ड्स की संख्या 100 से ज्यादा नहीं होगी और चाइनीज रिप्रेजेंटेटिव बुद्धिस्ट होगा। China said no.
No means no.
उनका आर्ग्यूमेंट था कि Tibet हिस्टोरिकली China का पार्ट था और रहेगा, पर बदले में Tibet को फुल स्पिरिचुअल और रिलीजियस ऑटोनॉमी दी जाएगी। जब तिब्बतन रिप्रेजेंटेटिव गाबो ने इस डील पे साइन करने से इनकार कर दिया तो China ने धमकी दी और कहा कि Tibet का लिबरेशन तो होगा पीसफुली, या आर्मी के जरिए।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
प्रेशर में आके तिब्बतन रिप्रेजेंटेटिव गाबो इस अग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लेते हैं, जिसे 17 पॉइंट अग्रीमेंट भी कहा जाता है। Tibet पर china का कंट्रोल वर्चुअली बहुत स्ट्रांग हो चुका था। dalailama को जब रेडियो पर इस अग्रीमेंट की खबर मिलती है तो वो इसे एक्सेप्ट करने से इनकार कर देते हैं। Tibet के बिहाफ में किसी भी अग्रीमेंट पर साइन करने की पावर सिर्फ dalailama की थी, but he was helpless. Chinese forces Lhasa की ओर कूच कर जाती है और इंडियन पार्लियामेंट में भी इस चाइनीज ट्रेचरी का जोरदार बहिष्कार किया जाता है। पर पीएम Nehru इसे प्ले डाउन करते हैं। वो कहते हैं कि Tibet China का पार्ट है और China अपनी ट्रूप्स को अपनी बाउंड्री के अंदर कहीं भी भेज सकती है। पीएम Nehru किसी भी हाल में China को नाखुश नहीं करना चाहते थे। इस अग्रीमेंट के दुष्परिणाम की भविष्यवाणी करता है एक ब्रिटिश अखबार, and I quote, The immediate danger to India is that Chinese may build air bases near the Himalayas from which it might threaten the Ganges Valley. This is exactly what is happening. Simla Convention 1914 के बाद india और Tibet के बीच ट्रेड रिलेशन थे। इनफैक्ट Tibet में कई इंडियन ट्रेडिंग एजेंसीज थी और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, लासा में इंडियन पॉलिटिकल ऑफिसर स्टेशन था, यानी एक इंडियन प्रेजेंस था, फुटप्रिंट था। Tibet पर कब्जे के बाद China का अगला स्टेप था Tibet से सारे इंडियन प्रेजेंस को धीरे-धीरे ख़त्म करना। और इसी सिलसिले में 2-3 साल के नेगोशिएशन के बाद india और China के बीच एक अग्रीमेंट साइन होता है 1954 में, जिसे हम पंचशील अग्रीमेंट भी कहते हैं, जिसे हिस्टोरियन india का सबसे बड़ा blunder भी बताते हैं। क्या तय हुआ था दोनों देशों के बीच इस पंचशील अग्रीमेंट में? टेरिटरी और सोवरेनिटी का सम्मान, म्यूचुअल नॉन एग्रेशन, एक दूसरे के इंटरनल अफेयर्स में नॉन इंटरफेरेंस, इक्वालिटी और एक दूसरे से बेनिफिट के लिए कोऑपरेशन, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस यानी शांतिपूर्ण तरीके से साथ साथ रहना। दिखने में तो ये एक बहुत ही लॉजिकल अग्रीमेंट लगता है, फिर इसे blunder क्यों कहा गया? इस अग्रीमेंट के पहले india की कई ट्रेड एजेंसीज पहले ही Tibet में एस्टैब्लिश थी, पर China की कोई भी ट्रेड एजेंसी india में एस्टैब्लिश नहीं थी। सो गेस what, India ने कैलकाटा और दिल्ली जैसे बड़े-बड़े शहरों में China को ट्रेड एजेंसी सेटअप करने का राइट दे दिया। So we got what we already had and they got New Delhi and Calcutta. India ने Tibet में एस्टैब्लिश्ड अपने सारे कम्युनिकेशन लिंक सरेंडर कर दिए, which means कि Tibet में किसी भी चाइनीज एक्टिविटीज को अब ट्रैक कर पाना और भी डिफिकल्ट हो गया। पीस के नाम पे india ने अपने आर्म पर्सनल भी Tibet से विड्रॉ कर लिए। सो बेसिकली border इशू को डिस्कस किए बिना शिमला अग्रीमेंट के सारे कन्वेंशंस को india ने यूनिलैटरली गिव अप कर दिया। Now this is contradictory. एक तरफ पीएम Nehru कह रहे थे कि india शिमला अग्रीमेंट के तहत खिंची गई McMahon Line को ही ऑफिशियल border मानता है, वहीं दूसरी ओर शिमला अग्रीमेंट के तहत मिले हुए सारे राइट्स को india डिसोन कर देता है। This was the huge blunder. और इससे भी बड़ा blunder था कि india और China के बीच ये पंचशील अग्रीमेंट सिर्फ 8 साल के लिए वैलिड था, और ये तभी रिन्यू होता जब दोनों कंट्री अग्री करती। सो गेस व्हाट, China ने इन आठ सालों में Tibet पर अपना कब्जा पूरी तरह जमा लिया और ठीक आठ साल बाद 1962 में india पर अटैक कर दिया। इस अग्रीमेंट के जरिए China ने india या किसी भी वेस्टर्न पावर्स का Tibet पे इंटरफेरेंस नलिफाई कर दिया था। Now Chinese went for the kill in Tibet. Tibet को 17 पॉइंट अग्रीमेंट के तहत दिए गए सारे कमिटमेंट से China बैकआउट कर लेता है।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
स्पिरिचुअल और रिलीजियस ऑटोनॉमी ताक पर रख दिए जाते हैं। तिब्बतन लोगों को साइट सीइंग टूर के नाम पर मेनलैंड China ले जाया जाता है और इंडोक्ट्रिनेट किया जाता है। लासा में जो हान चाइनीज है, एथनिक चाइनीज है, उन्हें बसने के लिए और शादी करने के लिए इंसेंटिवाइज किया जाता है। Tibet के स्पिरिचुअल गुरु तेरह साल के dalailama की अथॉरिटी को अंडरमाइन किया जाता है। उस दौरान Tibet में station Indian political officer आपा पंत बदलते चाइनीज tactics को देखकर एक रिपोर्ट नई दिल्ली भेजते हैं, जिसमें वो ये कहते हैं अगर Tibet को कम्युनिस्ट चाइनीज पूरी तरह कंट्रोल कर लेते हैं तो उनका अगला निशाना हमारे border की तरफ होगा। वो भूटान, सिक्किम, दार्जिलिंग, कलिम्पोंग, ladakh, नेफा को भी अपने अंदर मिलाने की कोशिश करेंगे और ये शायद अगले बीस सालों में ना हो, पर ऐसा होने की संभावना से हम इनकार नहीं कर सकते। इसलिए ये ज़रूरी है कि Tibet तिब्बतन लोगों के हाथ में रहे। पीएम Nehru इस रिपोर्ट से बहुत नाखुश हुए। उनका मानना था कि ये पॉलिटिकल ऑफिसर्स Tibet में ज़्यादा वक्त रहने के कारण अपना दृष्टिकोण, अपना पर्सपेक्टिव खो चुके हैं, इसलिए उन्हें ये रिपोर्ट एक ऑब्जेक्टिव रिपोर्ट नहीं लगा और उन्होंने इस रिपोर्ट के वाइडर सर्कुलेशन पर रोक लगा दी। देश की जनता और संसद को ये पता ही नहीं था कि Tibet में हो क्या रहा है। If at all anyone was losing the perspective, it was PM Nehru. US इस पूरे डेवलपमेंट पे नज़र गड़ाए हुए था। वो एक मौके की तलाश में था Tibet में इंटरफेरेंस करने के लिए और उसे ये मौका मिलता है 1958 में, जब Tibet की खम्पास कम्युनिटी चाइनीज एट्रॉसिटीज़ के खिलाफ रिवोल्ट करती है। US इन कम्युनिटीज़ के सोल्जर्स को ट्रेन करता है और ईस्ट पाकिस्तान के थ्रू एयर ड्रॉप करता है। चाइनीज फोर्सेस का इस रिवोल्ट से काफ़ी नुकसान होता है और इस रिवोल्ट को सबड्यू करने का उन्हें एक ही तरीका नज़र आता है, dalailama. China dalailama को रिबेल फोर्सेस को हथियार डालने के लिए अपील करने के लिए कहते हैं और जब वो ऐसा नहीं करते हैं तो उन्हें एक स्पेशल कल्चरल इवेंट अटेंड करने के लिए पेकिंग आने का न्योता देते हैं। पर China ये भी कहता है कि वो बिना किसी सिक्योरिटी गार्ड के पेकिंग आए। ये थोड़ा अजीब था। Tibet की जनता को लगा कि China dalailama को पेकिंग बुलाकर उन्हें किडनैप करना चाहता है। नतीजा एक कम्युनिटी की बगावत अब पूरे Tibet की बगावत बन जाती है, पर वो चाइनीज फोर्सेस के माइट के आगे टिक नहीं पाती। ब्रूटैलिटी से हर उठती आवाज़ को दबा दिया जाता है, हर रिबेल सोल्जर को मार दिया जाता है, पर dalailama चाइनीज फोर्सेस के हाथ में नहीं आते, वो गायब हो जाते हैं। न्यू दिल्ली को dalailama के असाइलम रिक्वेस्ट की सूचना मिलती है और उनके असाइलम रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है। हिमालय के दुर्गम पहाड़, बर्फीले ठंड, 19,000 फीट की ऊंचाई और ब्रह्मपुत्र नदी को पार करने के बाद महज 23 साल के dalailama इंडियन टेरिटरी में पहुंच जाते हैं। तिब्बतन फोर्सेस को तो पूरी तरह से कुचल दिया जाता है, पर dalailama के सेफली india होने की वजह से Tibet का रिवोल्यूशन अब भी जिंदा था।
अभी हम जिंदा हैं।
dalailama को असाइलम देने की वजह से China india पर बौखला उठता है। पीएम Nehru को कम्युनिस्ट पार्टी हर पॉलिटिकल फोरम, मीडिया फोरम पे कंसिस्टेंटली बैश करती है। कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी तो यहाँ तक कह देते हैं कि वो वक्त आने पर हिसाब बराबर करेंगे, और वो वक्त बहुत जल्दी आता है। इस पूरे डिकेड में, इस पूरे दशक में पीएम Nehru का एक विचित्र व्यक्तित्व निकलकर सामने आता है। वो एक आइडियलिस्ट थे। He was a man obsessed with peace. वो एक इंटरनेशनल स्टेट्समैन थे जो दुनिया में पीस की वकालत कर रहे थे, पर उनके इन्हीं पीस की वकालत को China ने उनकी कमजोरी समझा। उनके Tibet में पॉलिसी को लेकर भी दो ओपिनियन थे जो कॉन्ट्राडिक्टरी थे। एक तरफ वो चाइनीज ऑक्यूपेशन ऑफ Tibet के बाद बार-बार अपने प्राइवेट ऑक्यूपेशन में China के साथ border इशू होने की आशंका जता रहे थे, वहीं दूसरी ओर संसद में या किसी भी पब्लिक प्लेटफॉर्म में चाइनीज थ्रेट को अंडर प्ले कर रहे थे। वो बार-बार ये दोहरा रहे थे कि भारत शिमला कन्वेंशन में तय हुए McMahon Line को ही फाइनल border मानता है। And this contradiction eventually came back to haunt him. India was soon going to face its biggest international humiliation.
Nehru was shocked by this unprovoked act of treachery.
But that story is for another day. Thank you. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।